दोस्तों, हमारे आसपास में अनेक ऐसी जड़ी बूटियाँ और वृक्ष पाए जाते हैं जिनको हम रोज देखते हैं। कहीं ना कहीं इसको अवश्य ही देखते हैं, लेकिन इसके गुण और फायदे से अनजान होते हैं। साधारण सा दिखने वाला वृक्ष अनेक प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है, लेकिन इसके गुणों के न जानने की वजह से हम इसका लाभ और फायदे नहीं ले सकते हैं। विलायती इमली का वृक्ष भी ऐसा ही एक वृक्ष है।
जंगल जलेबी, जिसे विलायती इमली भी कहा जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जंगल जलेबी के बारे में बात करेंगे। जंगल जलेबी के वृक्ष की पहचान करेंगे और इसके फायदे के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे।
विलायती इमली का वृक्ष भी ऐसा ही एक वृक्ष है। इस वृक्ष पर गोल गोल जलेबी के आकार वाली फलियां लगती है, जिसे लोग गंगा इमली, जंगल जलेबी के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और ये हरे रंग के होते हैं और पकने के बाद लाल और गुलाबी रंग के हो जाते हैं। देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर करें, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त होता है। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। जंगल जलेबी अनेक प्रकार की औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसकी छाल, पत्ते और जड़ का भी प्रयोग औषधीय कार्यों में किया जाता है। जंगल जलेबी का एक वृक्ष होता है जिसे विलायती इमली भी कहा जाता है। ये वृक्ष लगभग 30 फीट तक ऊंचा होता है और सीधा बढ़ता है। इस पर कांटे होते हैं और इस पर जो फल लगते हैं ये गोल गोल जलेबी के आकार वाले होते हैं, इसलिए ही इसे जंगल जलेबी कहा जाता है। इसकी फलियां शुरुआती दौर में यानी कच्ची अवस्था में हरे रंग की होती है और पकने के बाद लाल रंग की हो जाती है। इस पे जो गुद्दा होता है ये सफ़ेद रंग का होता है, पक जाने के बाद ये भी लाल हो जाता है और ये बड़ा ही स्वादिष्ट होता है। गोल गोल जलेबी के आकार वाले हवा में लटकते हुए ये फल बड़े ही सुंदर लगते हैं। इस विलायती इमली को आम भाषा में मीठी इमली, जंगल जलेबी, गंगा इमली और गोरख आमली से जानते हैं। इसके वृक्ष भारत के गुजरात, राजस्थान, दिल्ली, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र तथा उत्तर प्रदेश में होता है। ये दक्षिण भारत में भी विशेष रूप से पाया जाता है। जंगल जलेबी जितनी देखने में सुंदर और स्वादिष्ट होती है, उतनी ही फायदेमंद भी होती है। इसमें अनेक प्रकार के ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो सेहत के लिए फायदेमंद होते हैं। इसका सेवन अनेक प्रकार की बीमारियों को नेस्त नाबूद करता है। इसमें iron, carbohydrate, potassium, magnesium, protein, vitamin और थियामिन जैसे तत्व होते हैं। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी डायबिटिक गुण होते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होती है। ये तत्व शरीर की अनेक प्रकार की बीमारियों को दूर करते हैं। जंगल जलेबी का सेवन बुखार, एक्जिमा, सर्दी, दर्द, गले की खारास, कील मुहासे और फोड़े फुंसियों में लाभकारी होता है। तो दोस्तों, आज हम जंगल जलेबी के फायदे के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि जंगल जलेबी का सेवन हमारी सेहत के लिए किस प्रकार से फायदेमंद होता है। इस वृक्ष की छाल का काढ़ा बनाकर पीने से चर्म विकारों का शमन होता है। यह चर्म रोगों को ठीक करता है। इसके अलावा यह मधुमेह के रोगियों के लिए भी लाभकारी होता है। इसके लिए जंगल जलेबी के वृक्ष की छाल का काढ़ा बनाकर रोजाना सेवन करने से डायबिटीज नियंत्रण में रहता है, रक्त शुद्ध हो जाता है और चर्म रोग मिटते हैं। इसके सेवन से दांत, खाज, खुजली, गीली खुजली जैसे चर्म रोग नष्ट होते हैं। इसके अलावा इसकी पत्तियों की पेस्ट बनाकर चर्म रोगों के स्थान पर लगाने से भी बहुत लाभ होता है। दोस्तों, इसके साथ ही इसकी छाल को पानी में उबालकर इससे स्नान करने से भी चर्म रोगों में काफी लाभ होता है। यदि आप कुछ दिनों तक लगातार इस प्रकार से प्रयोग करते हैं तो चर्म रोग लगभग नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, ये पेट के सभी रोगों में लाभकारी होती है। पेट के रोगों में इसके पांचाक का काढ़ा बनाकर सेवन करना लाभकारी होता है। इसके अलावा इसके काढ़े का सेवन करने से लीवर मजबूत बनता है। इसके लिए आप इसकी जड़, तना, पत्ते, फूल और इसके फलों का काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं। इसके फलों का नियमित रूप से सेवन करने से पेट साफ होता है और कब्ज दूर होता है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।